हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो गेन यूटूब चनल श्याम व्लॉग्स अभी रल हरम की सिरीज के अतर्स अभी मैं रिव्यू कर रहा हूं करेंटली और रिसेंटली मैंने लेजेंट अतर का रिव्यू किया है अगर आपने इसका वीडियो नहीं देखा तो डिस्रिप्शन में आ प्राइस की बात की जाए तो 600 रुपीज है आज हमारे पास अतर है वो क्यों ठीक है नाम में प्रोड़ा प्रोनाउंस अगर गलत हो तो पहले से माफिज आता हूं मीडियम रेंज में आपको सबसे बेस्ट क्वालिटी अगर आपको अतर चाहिए इंटरनेशनल ब्रांडिं के टकर देने वाली ब्रांड के तो आपको जरूर अबीरल हरम के परिफ्यूम में जाना चाहिए तो पैकेजिंग आप देख सकते हैं पैकेजिंग मुझे सबसे अच्छी लगी यहां पे गिफ्ट पैक के रूप में भी आप किसी को भी दे सकते हैं और यह 3D डाग्राम में इनसे बनाया गया है और बॉक्स को उपन कर लेते हैं यहां पर आप देख सकते हैं बॉक्स की पैकेजिंग काफी अच्छी है पीछे से आपको दिखा देता हूं मैं और ओपन करने के लिए भी यहां पर हुक है स्टार्टिंग में सो अभी हम अतर को बाहर निकाल देते हैं पैकेजिंग की बात की जाए तो काफी अच्छी है बोतल के शेप को हम देख लेते हैं 12 ml की साइज में आपको मिलेगा और देख सकते हैं पैकेज को इसकी जो कलर है कलर वाइट इस है तो आप सफेद कपड़ों पर आरामसे से लगा सकते हैं तो अभी हम इसकी टेस्टिंग कर लेते हैं जल्दी से एंड यहां पे मेरे हाथ पे से रब कर लेता हूं ठीक है तो काफी अच्छा आतर है और अभी से मुझे सी कुछ अबू आने लगी है जब भी हम इसे मैसूस करते हैं इसकी फ्रेग्रेंस को जब स्मेल करते हैं हम तो एक स्वीड सी और फ्रूटी नोट हमें यहां पे मिलेगा अस्टर्टिंग में आपको लगेगा कि कोई मॉसमी या किन्यू या माल्टा ठीक है संत्रा जिसे हम बोलते हैं जो भी आपके एरि खरी क्या में फ्रूट मिलता है तो आप इसकी फोटो भी देख सकते हैं उसको कोई सबसे पहले आपको मिलेगी और साथ में स्वीड कोई स्थो स्वीत कोई सीविग्र थे तो वो आपको इसकें अदर बखूर मिलेगा ठीक है यह दो ही नोट मुझे अभी तक इसमें आ रहे है किन्नू या माल्टा आपको मिलेगा अगर आपने टेस्ट किया तो वो फ्रूट है और उसके साथ में स्वीट खुजबू है जिसे हम बखूर कहते हैं तोनों का कॉंबिनेशन है आपको यहां पे और यह सेमी स्ट्रॉंग खुजबू है याने माइड खुजबू है इक्षन नोट है आपको यहां पर एक से दो गंटे अराम से आपको जो किन्नू या माल्टा की खुजबू है मौसमी की जो खुजबू है वह यहां पर आपको मिलेगी आफटर तीन से चार गंटे बाद आपको जो स्वीट फेग्रें साइस की वह आपको धीरे-धीरे उसका बेस नोट आपको समझ में आएगा या उसकी खुजबू आपको यहां पर मिलेगी तो कहा जाए तो यह गर्ल्स के लिए भी काफी अच्छा है बॉइस के लिए भी ठीक है तो दोनों इसे लगा सकते हैं लांग लास्टिंग की बात की जाए तो आपको कभी-कभी लगेगा कि 6 या 7 गंटे में इसकी खुजबू खतम हो चुकी है पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा यह सेमी खुजबू है स्ट्रॉंग खुजबू नहीं है तो जब आप कपड़ों को एक दिन बाद वापिस पहनेंगे तो आपको जरूर ही मैसूस होगी तो लांग लास्टिंग की बात करें तो 24 गंटे इसकी लांग लास्टिंग रहेगी और प्रोजेक्शन जो इसका है एक गंटे के करीब इसका रहेगा काफी अच्छा असर रहेगा और गल्स बच्चे से लेके गल्स तो किसी भी एज में से लगा सकती है बोईस को अगर यह लगाना हूं तो जो पंद बात में आपको कोई दूसरा अतर लेना पड़ेगा उद बगेरा तो वैस चोई रहेगी और आपको काफी अच्छी लगेगी इसकी रेटिंग की बात की जाओं तो अग मैं इसको 9 out of 10 नमबर दूंगा ठीक है ना तस में से 9 नमबर आपको मिलेंगे और काफी अच्छा अत हुआ है